राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक अकेली चतुर औरत और तीन ठगों की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव था जिसका नाम रामपुर था। रामपुर में एक बिरजू नाम का ठग रहा करता था। वह घर में अकेले ही रहा करता था। वह आसपास के गांवों से कुछ ठग कर लाता और फिर उसे बैठकर महीनों खाता था। पैसे खत्म हो जाने पर फिर से ठगी करने निकलता और एक दो दिन बाद फिर किसी ना किसी ठग को ठग कर आ जाता था। धीरे धीरे बिरजू ठग के चर्चे आसपास के गांवों तक फैल गए थे। लोग अब धीरे धीरे बिरजू से सावधान रहने लगे थे। आसपास के गांव के लोग जल्दी उसके जाल में नहीं फंसते थे, तो अब बिरजू को बड़ी मुश्किल होने लगी थी। बिरजू का खर्चा भी नहीं निकल पा रहा था और काम भी नहीं था, तो काम करने की उसे आदत भी नहीं थी। तो उसके जो पिछली तीन पीढ़ियों से चली आ रही थी ठगने की आदत, जब उसके गांव के लोग कहा करते थे कि बिरजू अपनी बाप दादा की चली आ रही आदत को बदलो और कुछ काम धंधा कर लिया करो, तो बिरजू जवाब देता था, काम धंधा करना मूर्खों का काम है। चालाक लोग जो काम नहीं किया करते, अपनी बुद्धि को इस्तेमाल करते हैं और चालाक लोग मूर्खों के धन को चालाकी से खाते हैं। मैं कोई काम करने वाला नहीं हूँ। लोग अब उसे समझाने के बजाय उससे सावधान रहना उचित समझने लगे थे। धीरे धीरे बिरजू की उम्र ढलने लगी, परंतु उसका विवाह नहीं हुआ था। कारण यही था कि गांव वाले चाहते थे कि बिरजू का विवाह ना ही हो। इसके खानदान का यही जो पटाक्षेप था कि जो भी बिरजू से उसकी बेटी की शादी के लिए आता तो गांव वाले उस आदमी से पहले ही बता देते थे, भाई बिरजू एक नंबर का ठग है, तुम क्यों अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद करने पर तुले हो। इतना सुनते ही लोग यह सुनकर उल्टे पांव भाग जाते। धीरे धीरे बिरजू के विवाह की उम्र निकलने लगी। अब वह जो अधेड़ हो चुका था, उसने सोच लिया कि अब यह गांव वाले मेरा विवाह होने नहीं देंगे और अब मेरी उम्र भी ज़्यादा हो चली है, तो साधारण तरीके से तो विवाह होने की संभावना अब ना के बराबर है, तो मुझे हार भी नहीं माननी चाहिए। उसने सुन रखा था कि जो सोनपुर में जो विश्वविख्यात मेला लगता है, जहाँ पशु पक्षी ही नहीं स्त्री पुरुष भी बिकते हैं, राजा महाराजा भी थोक भाव में दास दासियां खरीद ले जाते थे।
अब तो बिरजू एक सातिर ठग था। वह सोनपुर मेले के लिए चल पड़ा। रास्ते में उसे एक भाई बहन जाते मिले। भाई अपनी सौतेली बहन को उसके ननिहाल छोड़ने जा रहा था। रास्ते में वर्षा शुरू हो गई तो उसे एक छोटे से मंदिर में शरण लेना पड़ा। वहीं पर बिरजू भी आ गया और वर्षा थमने का इंतजार करने लगा। वैसे बरसात का मौसम नहीं था, फिर भी बेमौसम बरसात ने उन्हें रात में वहीं ठहरने के लिए मजबूर कर दिया था। लड़की का भाई बिरजू से बोला, भाई मैं पास के गांव से कुछ खाने का प्रबंध करने जाता हूँ। दरअसल हम दोनों सुबह से ही कुछ खाए पिए नहीं हैं। तुम मेरी बहन का कुछ देर तक ख्याल रखना, मैं तुरंत ही अपने लिए और तुम्हारे लिए भी भोजन का प्रबंध करके लौटूंगा। अब वह भाई गांव चला गया तो लड़की से बिरजू बोला, क्या यह लड़का तुम्हारा अपना सगा भाई है? लड़की बोली, हाँ हाँ मेरा सगा भाई है, परंतु तुम इस तरह क्यों पूछ रहे हो? बिरजू बोला, कुछ नहीं, ऐसे ही पूछ लिया। दरअसल मुझे कुछ शक हुआ था। मेरे गांव में एक सौतेला भाई अपनी सौतेली बहन से बहुत प्यार करता था। एक दिन बहन ने को जो उसके ननिहाल छोड़ने गया, परंतु ननिहाल ना ले जाकर उसे सोनपुर के मेले में बेच दिया। बेचारी बहुत ही सीधी साधी लड़की थी, भाई की चिकनी चुपड़ी बातों में आ गई। पता नहीं उसे कोठे वाले खरीद ले गए या कोई राजा महाराजा दासी के रूप में ले गया या कोई बूढ़ा उसे पत्नी बनाने के लिए खरीद कर ले गया। जमाना बड़ा ही खराब है, यहाँ भाई बहन के नहीं होते जो। इतना सुन के लड़की के मन में भी शंका होने लगी कि कहीं सौतेला भाई चाहता तो मुझे वर्षा में भीगते हुए भी ननिहाल ले गया होता, उसे बीच रास्ते में रुकने की क्या जरूरत थी। अब उस लड़की के मन में क्या है कौन जानता। अगर भाई मुझे बेच दिया तो बेमौत मारी जाऊंगी। पता नहीं मेरे भाई के मन में क्या चल रहा है। मैं किसी गरीब के साथ एक रोटी खाकर भी गुजारा कर लूंगी, परंतु बिकने तो नहीं जाऊंगी। अब उस लड़की को लगने लगा कि सौतेली माँ ने साजिश के तहत भाई से मुझे बेचने के लिए भिजवाया है। भला हो उस आदमी का जो समय रहते उसने बता दिया। वह बिरजू से बोली, दरअसल यह मेरा सौतेला भाई है। क्या तुम्हें लगता है कि मेरा भाई भी मुझे बेच सकता है? बिरजू बोला, देखो पूरी गारंटी है कि तुम्हें बेचेगा ही। लड़की घबरा कर बोली, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी बिताने को तैयार हूँ, पर तुम मुझे बिकने से बचा लो। बिरजू बोला, काम तो बहुत कठिन है, परंतु नेक काम में आदमी को जान की परवाह नहीं करनी चाहिए।
तुम रात में सोना नहीं, हम आधी रात को चुपके से यहाँ से भाग चलेंगे। थोड़ी देर में लड़की का भाई आ गया। वह साथ में खाना लेकर आया था। तीनों ने खाना खाया और सो गए। बिरजू बोला, भाई हमारे साथ एक लड़की भी है, इस बात का ख्याल रखना। लड़की को सोने देते हैं और आधी रात तक मैं सोता हूँ, उसके बाद तुम सो जाना। लड़की का भाई बोला, रास्ते में मिले आदमी ही एक दूसरे के मित्र होते हैं। तुम मुझे एक भले आदमी लगते हो, अब तुम सो जाओ, मैं जागता हूँ। आधी रात होने पर लड़की के भाई ने बिरजू को जगाया और खुद सो गया। लड़की तो डर के मारे सोई ही नहीं थी। जब बिरजू को विश्वास हो गया कि लड़की का भाई सो गया तो वह लड़की को साथ भागने का इशारा करने लगा। अब लड़की बिरजू के साथ उसके इशारे समझ गई और दोनों वहां से भागकर जो रामपुर आ गए। बिरजू को किसी तरह कबूली हो या नहीं, एक पत्नी चाहिए थी। बिरजू ने उस लड़की से विवाह कर लिया। उस स्त्री से बिरजू को दो साल में ही दो पुत्र हो गए, मगर तीसरे साल तीसरे पुत्र को जन्म देने से पहले ही वह स्त्री चल बसी। इसलिए जच्चा बच्चा दोनों की ही मौत हो गई। दोनों बच्चों की लालन पालन की जिम्मेदारी अब बिरजू पर आ गई। बिरजू ने उन्हें पाल पोस कर बड़ा कर दिया। दोनों बच्चे अब सयाने हो चले थे। उसने अपने पिता के सारे गुण सीख लिए थे। वे दोनों ठगी में माहिर हो गए थे। वे इतना माहिर हो गए थे कि हीरापुर की जमींदारनी से एक सोने के सिक्कों से भरा सोने का कलश ही ठग कर ले आए थे। ठग अपने बेटों से यह देखकर काफी खुश था कि बेटे हमारे रास्ते पर चल पड़े हैं, हमारी पीढ़ी डूबेगी नहीं बल्कि दौड़ेगी। बिरजू ने उस सोने के कलश को अपनी चारपाई के नीचे छुपा लिया था, क्योंकि अब बिरजू बूढ़ा हो चुका था और बहुत बड़ी ठगी नहीं कर सकता था, परंतु लड़कों को रोज नया नया तरकीब सिखाता रहता था। अपने बेटों से बोला कि चलो हम तुम्हें आज कुछ नया सिखाएंगे। और बिरजू अपने बेटों के साथ गांव से बाहर एक पगडंडी पर आ गया और अपने बेटों से बोला कि किसी पशु की ठगी कैसे करते हैं, आज तुम्हें मैं सिखाऊंगा। संयोग से एक हीरापुर का ग्वाला अपनी गाय मेले में बेचने के लिए जा रहा था। बिरजू बोला, देखो वो आदमी गाय लेकर आ रहा है, देखो हम उसे कितनी आसानी से ठग लेते हैं। तुम लोग अब दूर दूर फैल जाओ और उससे एक ही बात बोलना कि कहाँ से आ रहे हो, कहाँ जा रहे हो, और गाय बेचने को कहे तो गाय की कीमत उसे सात रुपये से अधिक मत बताना।
उसके पास आने पर बिरजू बोला, भैया कहाँ से आ रहे हो, थोड़ा आराम कर लो। ग्वाला बोला, नहीं भाई, मैं आराम नहीं कर सकता, मुझे सोनपुर मेले में गाय बेचने जाना है। ठहर गया तो मेला पहुंचने में देर हो जाएगी, मेले में आए व्यापारी लौट जाएंगे तो मेरी गाय को खरीदेगा कौन? बिरजू बोला, अब कोई खरीदेगा भी नहीं, क्योंकि हम मेले से ही आ रहे हैं। मेले में पशुओं के गोबर के अलावा कुछ नहीं बचा है। अब ना तो मेले में कोई क्रेता है और ना ही विक्रेता। तुम धूल फांकते रह जाओगे और धूल फेंकते आओगे। ग्वाला बोला, तो अब मैं क्या करूं भाई? बिरजू बोला, करना क्या है, गाय हमें बेच दो। हम मेले में गाय खरीदने के लिए ही गए थे, परंतु हाथ मलते हुए वापस आना पड़ा। ग्वाला बोला, कितना दोगे? बिरजू बोला, मेले की फिरती हुई गाय है तो सात रुपये ले लो। ग्वाला बोला, भाई पगला तो नहीं गए हो, कहीं सात रुपये में गाय मिलती है? बिरजू बोला, भाई ग्वाले, घर से भागी हुई लुगाई और मेले से लौटी हुई गाय की कोई कीमत नहीं होती, कोई सस्ते में भी नहीं लेता। तुम्हें अगर देना है तो दो, वरना अपने रास्ते जाओ। ग्वाला आगे बढ़ चला। उसे लगा कि एक आदमी हमें बेवकूफ़ बना रहा है, भला कल से शुरू होने वाला मेला रातों रात कैसे खत्म हो गया। वह आगे बढ़ा, तभी बिरजू का बड़ा बेटा मिल गया। उसने भी सेम वही बात कही जो बिरजू ने कहा था। उसने भी गाय की कीमत सात रुपये ही लगाई। ग्वाला वहां से आगे बढ़ा तो बिरजू का दूसरा बेटा मिल गया। उसने भी वही बात दोहरा दी। अब ग्वाले को विश्वास हो गया कि सचमुच मेला खत्म हो चुका है और हमें मेला जाने से कोई लाभ नहीं मिलने वाला, गाय यहीं बेच देते हैं। परंतु ग्वाले ने कभी गाय नहीं बेची थी, उसे गाय की सही कीमत का अंदाजा नहीं था। सोचा गाय सात रुपए में बिकती होगी, तभी तो तीन व्यक्तियों ने गाय की कीमत सात ही लगाई है। उसने साथ में बिरजू के छोटे बेटे को गाय बेच दी और अपने गांव के लिए लौट पड़ा। उधर तीनों बाप बेटे सात रुपए की गाय पाकर खुश थे। उन्होंने एक व्यापारी उन्हें आता दिखाई दिया जो गाय को तीन सौ रुपये में खरीद लिया। अब तीनों बाप बेटों की खूब जो मस्ती करने लगे, उनकी तो खूब चांदी कट गई। कहते हुए वे घर आ रहे थे कि इधर ग्वाला अभी जो रामपुर गांव में ही पहुंचा तो एक आदमी ने पूछ लिया, अरे भाई बड़ी जल्दी मेले से लौट आए, कितने में गाय बेची? तो ग्वाले ने बताया, मैंने गाय सात रुपये में बेच दी है। क्या करता जब तीन लोगों ने ही गाय की कीमत सात रुपये लगाई तो सात में बेच दिया। वह आदमी बोला, अरे तुम पगला तो नहीं गए हो ग्वाले भाई, सात रुपए में तो मुर्गी भी नहीं मिलती और तुमने गाय बेच दिया। लगता है तुम्हें बिरजू और उसके दोनों बेटों ने ठग लिया है। तुम्हारी गाय भगवान झूठ ना बुलाए तो पाँच सौ रुपए की थी। तभी ग्वाले को वह व्यापारी भी आता दिखाई दिया जो गाय को तीन सौ रुपये में खरीद लाया था। उसने बताया, भाई हमें तीन लोगों ने यह गाय तीन सौ रुपये में बेची है। ग्वाला बेचारा क्या करता, अपना माथा पीटते हुए अपने घर चला गया और सारा हाल अपनी पत्नी से कह सुनाया। पत्नी बोली, आप चिंता मत करो, हम उन ठगों को ऐसा सबक सिखाएंगे उनके खानदान में ठग कभी पैदा भी नहीं होंगे। मैं तुम्हें रात के वक्त सारा प्लान समझा दूंगी, सुबह में हम दोनों वैसा ही करेंगे। सुबह में स्त्री अपने पति ग्वाले के साथ रामपुर गांव गई और अपने पति को समझाया, आप दूर से मेरे ऊपर नजर रखना, जब इशारा करूं तो मेरे पास आ जाना। वह स्त्री बिरजू के घर के पास जाकर रोने लगी। बिरजू ने अपने दोनों बेटों से कहा कि जाकर देखो वह स्त्री क्यों रो रही है। अगर उसके पति ने खदेड़ा होगा तो उस स्त्री को प्यार से मेरे पास ले आओ। दोनों जब बेटे उस स्त्री के पास गए और पूछने लगे, तुम क्यों रो रही हो? क्या तुम्हारे पति ने घर से निकाल दिया है? तो तुम चिंता मत करो, हमारे घर को अपना घर समझो। तब वह स्त्री बोली, आप लोगों ने ठीक पहचाना, मेरे पति ने मेरे को बहुत मार पीट कर घर से निकाल दिया है। मेरे मायके में भी कोई नहीं है, मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ? दोनों बेटे बोले, तुम चुप हो जाओ और हमारे घर चलो, मेरे पिताजी से चलकर जो बात कर लो, हमें तुम्हें अपने घर में रहने देंगे। स्त्री ने उन दोनों के साथ रहने के लिए उनके घर चली गई। बिरजू बोला, बेटी अगर तुम्हारे पति ने तुम्हें घर से निकाल दिया है तो फिर उस नमक हराम के घर कभी मत जाना, तुम हमारे घर में रहो, फिर हम तुम्हारी शादी अपने बड़े बेटे से करा देंगे। तब वह स्त्री बोली, अब मैं शादी करने में जल्दबाजी नहीं करूंगी, पहले देखूंगी कि कहीं हमारे पति की तरह आपके बेटे भी तो निकम्मे नहीं हैं। मैं घर की स्थिति देखकर मर्दों की स्थिति पहचान लेती हूँ। वह घर के अंदर चप्पे चप्पे में घूम आई और बिरजू से बोली, आपके बेटे तो मेरे पति से भी ज़्यादा निकम्मे हैं, ना तो घर में चूल्हा जलाने को लकड़ी है, ना ही घर में एक मुट्ठी अन्न है। लगता है जैसे किसी कंगाल का घर है। अब मैं घर में आ गई हूँ तो सब मेरे हिसाब से चलने चाहिए, वरना मैं इस घर में नहीं रह सकती। आप अभी एक बेटे को लकड़ी लाने जंगल भेज दीजिए और दूसरे को राशन लाने। मैं दो दिन से भूखी हूँ, बाजार से कुछ अच्छी मिठाई भी मंगा लेना। बिरजू ने बड़े बेटे को कुल्हाड़ी लेकर जंगल जाकर लकड़ी काटने को भेज दिया और छोटे बेटे को कुछ सोने के सिक्के देकर बाजार भेज दिया।
तब वह स्त्री बोली, आपके घर कोई धन संपदा है नहीं है, जबकि मुझे गहने पहनने का बहुत शौक है। लगता है इस घर में मेरी जो गोटी फिट नहीं बैठेगी। अगर आपके बेटे से विवाह कर लिया तो जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। बिरजू बोला, अरे नहीं रे पगली, तू जिंदगी भर रानी बनकर तरह तरह से राज करेगी। हमारे पास जितना धन है किसी के पास इस गांव में नहीं है। तब वह स्त्री बोली, खाक धन है, कहीं दिखता तो है नहीं। तब बिरजू बोला, नहीं बहुत धन है, तुम चिंता मत करो। वह लड़की बोली, नहीं नहीं, मैं इस घर में नहीं रह सकती, अभी तो मैं जाती हूँ। बिरजू बोला, रुक, तुझे सब्र नहीं हो रहा तो दिखाई देता हूँ धन। और अपनी चारपाई के नीचे जो उसने फटी पुरानी गुदड़ी में रखा था और ध्यान से कहने लगा, देख ले और अपने मन से जाने का ख्याल निकाल दे। उस स्त्री ने जब धन देख लिया तो अपने पति को इशारा कर दी, वह भी आधमका। अब वह स्त्री बूढ़े से यह बोली, जानते हुए कि मैं शादीशुदा हूँ, फिर भी मेरे से अपने बेटे की विवाह की बात की, इसके लिए तुम्हें दस डंडे मारूंगी और मेरी गाय सात रुपये में ले ली, उसके लिए पचास डंडे खाने होंगे। तुम्हारा यह धन तो गाय की कीमत हुई और फिर हम एक दो दिन में ब्याज भी वसूलने आएंगे। इस बात को हम सिर्फ तुम्हें ही पीट रहे हैं, अगली बार तुम्हारे बेटों को भी मारेंगे। दोनों ने मार मार कर बिरजू का कचूमर निकाल दिया। जाते जाते बिरजू का सारा धन भी ले गए। उधर दोनों बेटा लकड़ी और राशन लेकर घर लौटे तो घर में उस स्त्री को नहीं देखा तो तुरंत अपने बाप के पास पहुंचे, परंतु उनका बाप चारपाई पर पड़ा पड़ा कराह रहा था। उसने बताया, वह स्त्री उस ग्वाले की पत्नी थी जिसकी गाय हमने ठग ली थी। अब तो दोनों पति पत्नी ने मेरे ऊपर मुझे बैठ बैठ कर मारा है, फिर मेरा सारा धन सारी जमा पूंजी भी लेते गए और बोल गए हैं एक दो दिन में ब्याज लेने भी आएंगे और तुम दोनों को मारने की भी धमकी देकर गए हैं। तुम दोनों मेरे साथ घर में रहो, मुझे तो बेटा अब बहुत डर लग रहा है। ठगी करते करते बुढ़ा हो गया, पर कभी किसी ने एक थप्पड़ नहीं मारा, पर उस स्त्री के चक्कर ने मेरी बुढ़ैती में भी मुझे जूता खिला दिए। दोनों बेटा बोले, पिताजी आप घबराएं नहीं, हम अब आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। बिरजू बोला, परंतु मेरे लिए जो वैद्य को तो बुलाना ही होगा, वरना मेरा हाल दर्द से बेहाल हो रहा है, मेरा इलाज नहीं हुआ तो बेटा मैं मर जाऊंगा। अब दोनों बेटे वैद्य ढूंढने चले। उन्हें घर से कुछ दूरी पर एक वैद्य मिल गया।
दोनों वैद्य को लेकर घर आए। वैद्य जी ने बड़े ध्यान से जांच की और फिर बोला, बुढ़ा तो इतना पीटा गया है, इसका इलाज जल्दी नहीं किया गया तो यह मर जाएगा। तुम दोनों यदि अपने बाप को बचाना चाहते हो तो तुम्हें तत्काल एक काम करना होगा। यहाँ से पाँच कोस दूर जंगल में एक मकते का पेड़ है, उस पेड़ के ऊपर बरगद का पेड़ उगाया है। उस बरगद के पेड़ की छाल हमें ला कर दो, उससे एक दवा बनाऊंगा। उस दवा से बुढ़े का सारा दुख दर्द भाग जाएगा। अब दोनों बेटे जंगल में छाल लाने के लिए चले गए तो ग्वाले ने अपनी नकली दाढ़ी मुंह छटाई और बूढ़े से बोला, ससुर जी आज ब्याज वसूलने आया हूँ। मेरी पत्नी और आपकी बेटी ने मिठाई मंगाई थी, वह मिठाई तुम लोगों ने खाई तो नहीं? तब बिरजू बोला, भगवान कसम किसी ने उससे हाथ भी नहीं लगाया। अभी मिठाई का थैला खुंटी पर टंगा हुआ है, मिठाई खा लो परंतु मुझे मारना नहीं। ग्वाला बोला, मारूंगा तो जरूर, परंतु मिठाई खाने के बाद। मिठाई खाने के बाद ग्वाले ने फिर से जो बिरजू को मारना शुरू कर दिया, परंतु उतना ही मारा जितना वह जिंदा रहे। उसके बाद बची हुई मिठाई अपनी पत्नी के लिए लेता गया और जाते जाते बिरजू से बोलकर गया, हर दो चार दिन में तुमसे मिलता रहूँगा और जब तक मिलता रहूँगा जब तक कि तुम्हारे बेटे ठगी छोड़कर दूसरा काम धंधा शुरू नहीं कर देते। ठग के दोनों बेटे जब जंगल से छाल लेकर आए तो बिरजू ने बताया, बेटा वह वैद्य नहीं था, वह तो वही ग्वाला था। वह मिठाई भी खा गया और इसके बाद उसने मुझे मारा। फिर बची हुई मिठाई लेता गया और बोल कर गया है, तुमसे मिलता रहूँगा जब तक तुम्हारे बेटे ठगी नहीं छोड़ देते। अब ठग के बेटे बोले, पिताजी आप घबराइए नहीं, हम ग्वाले को बहुत मारेंगे। बिरजू बोला, बेटा तुम लोग जब मारोगे तब मारोगे, वह रोज मेरी हड्डियां तोड़ रहा है। अब उसके पास इतना धन हो गया है कि उसे ज़िंदगी भर और कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। अगर उसके पास कुछ काम है तो रोज़ किसी ना किसी तरह मुझे मारना। इसके बाद वह तुम दोनों को भी नहीं छोड़ने वाला है, क्योंकि उसे अब रोजी रोटी तो कमाना नहीं है। वह हमें मारते मारते इतना ढीठ ना हो जाए कि वह हम सबको मार डाले। इससे पहले तुम लोग ठगी छोड़कर कोई काम तलाश लो। बिरजू के बेटे कहने लगे, पिताजी हम भी कोई कम नहीं है, हम ग्वाले के घर जाएंगे, उसकी बीवी बच्चों को पीट कर आएंगे। बिरजू बोला, बेटा ऐसी गलती मत करना, उसकी स्त्री अपने पति से भी खतरनाक है।
बिरजू के बेटों ने अपने पिता की बात नहीं मानी और ग्वाले के घर पहुंच गए। घर में एक मोटी स्त्री थी, उसी से ग्वाले के विषय में पूछे और धमकी दिए कि हम ग्वाले को मार डालेंगे, उसकी बीवी बच्चों को नहीं छोड़ेंगे। फिर क्या था, वह मोटी औरत दोनों को पटक कर उनके ऊपर बैठ गई। वह कोई थू थू तोंद वाली मोटी नहीं थी, बल्कि पहलवान थी। वह अपनी भाभी से बोली, भाभी तुम खेत पर काम करके आओ, तब तक भाई और तुम्हारे आने तक दोनों को कुर्सी का काम लेती हूँ। दोनों उसके भार से मरे जा रहे थे। बोले, बहन जी हमें माफ़ कर दो, हम जिंदगी में कोई ठगी या चोरी नहीं करेंगे। वह स्त्री ग्वाले की छोटी बहन थी। वैसे ही उसकी और भी दो बहनें थीं जो उस वक्त घर पर नहीं थीं। दोनों ठग मरते मरते बाल बाल बच गए थे, परंतु वह अकेली ही उनका कचूमर निकाल रही थी। वे दोनों से बोली, अब जब तुमने मुझे बहन बोल ही दिया है तो छोड़ देती हूँ, परंतु छोटी बहन को कुछ खर्चे के लिए दे जाते। दोनों रुआ से होकर बोले, बहन जी हमारे पास कुछ भी नहीं है। तब ग्वाले की बहन बोली, अरे ऐसे कैसे कुछ भी नहीं है, तुम्हारे हाथ पैर हैं, उसी में से एक एक तोड़ देती हूँ। और उसने दोनों के एक एक हाथ पैर तोड़ डाले। शाम को लंगड़ाते हुए बिरजू के दोनों बेटे उसके पास पहुँचे तो बिरजू उन्हें देखकर रो पड़ा और बोला, मैंने तो तुम दोनों को मना किया था पर तुम माने नहीं, अकल आई परंतु एक हाथ पैर तोड़वा कर। उसके बाद उन तीनों ठगों ने ना तो कभी ठगी की और ना ही ग्वाला उन्हें पीटने आया। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कमेंट्स करके हमें बताएं आपको यह कहानी कैसी लगी। राधे राधे।